नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग bihar agriculture पर बात करेंगे, means agriculture in bihar, बिहार में कृषि, इस टॉपिक पर बात करेंगे। आर्थिक समीक्षा में भी इस टॉपिक पर काफी एक महत्वपूर्ण पॉइंट्स दिए हुए हैं, कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स दिए हुए हैं। बजट और सर्वे दोनों में अगर देखा जाए तो कृषि एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है और बिहार के संदर्भ में तो कृषि से सवाल BPSC जैसी परीक्षाओं में होते ही होते हैं। सामान्य तौर पर बिहार में जो भी एग्जाम होता है वो उन एग्जाम्स में कृषि से संबंधित एक से दो सवाल आपको देखने को मिलते हैं। तो अगले एक घंटे के अंदर आप इस पूरे कृषि वाले टॉपिक को समझ जाएंगे और इस टॉपिक से जो भी सवाल बन सकते हैं इसके हम लोग लास्ट में एमसीक्यू की प्रैक्टिस भी कर लेंगे। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे बिहार में agriculture, और उसमें हम लोग देखेंगे जो एग्रो क्लाइमेटिक जोन है बिहार का, उससे संबंधित फैक्ट्स को हम लोग देखने वाले हैं। देखिए, अगर हम बात करें बिहार में जो कृषि जलवायु क्षेत्र वाला जो इलाका है, जोन है, उसमें देखिए उत्तर पश्चिमी जलोढ़ मैदान की अगर बात करें तो यहाँ पर जो औसत वर्षा होती है वो 1235 मिलीमीटर होती है। अधिकतम जो तापमान होता है वो 36.6 होता है, न्यूनतम 7.7 होता है। मुख्य फसलें चावल, गेहूं, मक्का, आलू, ईख, आम और लीची है। इसके अलावा जो यहाँ पर महत्वपूर्ण जिले हैं जिनमें आप नाम देख ही रहे हैं, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण से लेकर बेगूसराय तक, लगभग इसमें कितने जिले आते हैं? 13 डिस्ट्रिक्ट इसके अंतर्गत आते हैं। ठीक है, तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है क्योंकि इससे सवाल आपका एग्जाम में पूछ सकता है। अब आ जाइए उत्तर पूर्वी जलोढ़ मैदान में। उत्तर पूर्वी जलोढ़ मैदान की जो औसत वर्षापात जो मिलीमीटर में है वो 1450 है। अधिकतम तापमान और न्यूनतम तापमान के बीच देख रहे हैं आप 33.8 मैक्सिमम टेम्परेचर और न्यूनतम 8.8 है। अगर प्रमुख फसलों की बात करें तो मक्का, जूट, अनार है। और उसके बाद अगर प्रमुख जिले की बात करें तो पूर्णिया से लेकर किशनगंज वाला इलाका है, जो भी उत्तर पूर्वी साइड का इलाका है, लगभग इसमें 8 जिले आते हैं, 8 जिले। दक्षिण बिहार अगर बात करते हैं, दक्षिण बिहार के जलोढ़ मैदान, तो ये इसमें पूरा दक्षिण बिहार कवर है, इसमें साउथ ईस्ट भी कवर है और साउथ वेस्ट भी, मतलब दक्षिण पूर्व भी और दक्षिण पश्चिम भी।
इसमें अगर बात करें तो 1115 जो है यहाँ का वार्षिक वर्षापात है। अधिकतम तापमान 37.1 है, न्यूनतम 7.8 है। प्रमुख फसलें चावल, गेहूं, आलू, आम, अमरूद हैं और शेखपुरा से लेकर गया तक इसके अंदर डिस्ट्रिक्ट आता है। अगर बात करें बात करें कि इसमें कितने जिले होते हैं तो इसमें टोटल सत्रह हैं, जिसमें छह जो है वो साउथ ईस्ट में है और ग्यारह जो है वो साउथ वेस्ट में है। तो सबसे ज्यादा जिलों के क्रम की अगर संख्या बात करें संख्या में, तो सबसे ज्यादा जिले उत्तर पश्चिमी जलोढ़ मैदान के अंतर्गत आते हैं। उसके बाद किसमें आते हैं? दक्षिण पश्चिमी, उसके बाद उत्तर पूर्वी और फिर दक्षिण पूर्वी। तो ये जो है एक क्रम है जिसको याद रखना है। 67th BPSC परीक्षा में एक सवाल पूछा गया था जिसका आंसर यही होता, दक्षिण पश्चिमी। उसमें पूछा गया था सबसे ज्यादा जिलों की संख्या किस जोन के अंतर्गत आती है, तो दक्षिण पश्चिम, उत्तर पश्चिम जो है वो इसका करेक्ट आंसर होता, नॉर्थ वेस्ट, उत्तर पश्चिम, तेरह जिले। अब हम लोग थोड़ा सा लैंड यूज देख लेते हैं, भूमि या भू उपयोग, भू उपयोग, लैंड यूज, लैंड यूज थोड़ा देख लेते हैं। लैंड यूज को देखने के क्रम में क्या है कि थोड़ी सी बारीकी से चीजों को समझेंगे कि लैंड का किस किस प्रकार से इस्तेमाल होता है। तो इसमें जो सबसे पहला यूज है वो किस प्रकार से है? फॉरेस्ट, मतलब वन, ठीक, वन। दूसरा, दूसरा है land not used for, not used for cultivation, cultivation वैसी भूमि जिसका कृषि कार्य के लिए उपयोग नहीं किया जाता है। उसमें कौन-कौन सी भूमि, जैसे इसमें मान लो आप बैरन लैंड जो बंजर भूमि है, बैरन लैंड जो बंजर भूमि है, या वेस्ट लैंड जो बेकार पड़ी भूमि है, ठीक। इसके अलावा वैसी भूमि जिस पर कोई इंफ्रास्ट्रक्चर हो, रोड हो, बिल्डिंग्स हो, रोड हो, बिल्डिंग्स हो, तो वैसी भूमि क्या होती है, उस भूमि का प्रयोग कृषि कार्य के लिए नहीं किया जाता है। तो एक तो हो गया फॉरेस्ट, उसको आप साइड कर दीजिए। एक हो गया land use for, land not use for cultivation. तो अगर मान लेते हैं ये मैं पूरे भारत के लैंड की अगर बात करूं तो इसमें हमने ये वाला पोर्शन सबसे पहले साइड कर दिया जो फॉरेस्ट का है। इसके बाद हमने ये वाला पोर्शन साइड कर दिया जो बैरन या वेस्ट लैंड है, बेकार भूमि है, या फिर यहाँ पर इंफ्रा है, इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह है।
इसके अलावा भी कुछ भूमि है, उसका भी प्रयोग हम लोग कल्टीवेशन में नहीं कर पाते हैं। तो और भी कुछ भूमि है, जैसे पशुओं के चरने के लिए जो पास्चर्स लैंड होता है, हम तो अपना खाना खा लेते हैं, हमें तो कृषि से जो चावल धान उत्पादन होता है उससे हमें अपना भोजन मिल जाता है, लेकिन पशुओं को चलने के लिए कहीं पर पशुओं को खाने के लिए चारा चाहिए, तो उसके लिए जो पास्चर लैंड होता है वो भी यहाँ पर आ जाएगा, मान लो पास्चर लैंड, ठीक है। और एक भूमि का प्रकार होता है जिसको कहते हैं आप फैलो लैंड। फैलो लैंड का मतलब होता है परती भूमि, ठीक है। इसके अंतर्गत फैलो लैंड शामिल नहीं होता है, इसके अंतर्गत फैलो लैंड शामिल नहीं होता है, ठीक है। अब जो है फैलो लैंड में क्या आता है? फैलो लैंड में आता है एक करंट फैलो। करंट फैलो का मतलब क्या है? जो वर्तमान में परती भूमि है, और दूसरा आता है अदर फैलो। वर्तमान में परती भूमि उसको कहा जाता है जिसमें एक साल या लेस देन वन ईयर, इसमें एक साल या फिर एक साल से कम के समय में कोई भी कल्टीवेशन का कार्य नहीं हुआ है, कृषि से संबंधित कोई भी कार्य एक साल या विद इन वन ईयर नहीं हुआ है। इसमें एक साल से पांच साल तक, अभी पिछले पांच साल में अगर सोचें तो कोई भी कल्टीवेशन का कार्य इसमें नहीं हुआ है, तो इसको आप कहते हैं परती लैंड, ठीक है, तो परती भूमि। तो ये मान लो आ गया करंट करंट फैलो लैंड और अदर फैलो लैंड। तो इतना जो भूमि है, लगभग इतनी भूमि जो है वो इन कार्यों में ही प्रयोग होती है, ठीक, अगर हम भूमि उपयोग की बात कर रहे हैं। इसके बाद जो ये भूमि जो अब बच गई, इतना का तो हो गया फॉरेस्ट में या फिर यूज नहीं होता, या फिर पास्चर लैंड में पशुओं के खाने के वाला जगह पे जहां पर वो घूम घूम कर खाती हैं, ये हो गया परती भूमि जहां पर एक साल से तक कोई भी कल्टीवेशन का कार्य नहीं हुआ है, कृषि से संबंधित कार्य, और ये हो गया जहां पर एक साल से पांच साल तक कोई कार्य नहीं हुआ है। तो ये इतनी भूमि है जिस भूमि में कृषि कार्य आपको देखने को नहीं मिलता है। अब ये बच गया बाद वाली भूमि, इसको मैं आपको ब्लू कलर से दिखा रहा हूं। ये भूमि ऐसी है जिसमें वर्ष में कम से कम एक बार, मिनिमम एक बार कृषि कार्य किया जाता है। तो ये भूमि ऐसी है जिसमें वर्ष में कम से कम एक बार कृषि कार्य किया जाता है। मान लेते हैं फॉर एन एग्जाम्पल ये टेन हेक्टेयर है, मान लीजिए कि ये टेन हेक्टेयर है, तो टेन हेक्टेयर भूमि पे कृषि कार्य वर्ष में एक बार जरूर किया जाता है। ये हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल है, माना हुआ एग्जाम्पल है, और इस भूमि को कहा जाता है नेट सोन एरिया।
निवल बुवाई क्षेत्र, निवल बुवाई क्षेत्र या शुद्ध बुवाई क्षेत्र, निवल बुवाई क्षेत्र या फिर शुद्ध बुवाई क्षेत्र। ये बार बार आएगा, इसीलिए मैंने आपको पहले ही बता दिया। या शुद्ध भी बोल सकते हैं, निवल के जगह पे शुद्ध। तो वैसी भूमि जिसमें वर्ष वर्ष में एक बार कम से कम कृषि कार्य हो, उसको आप कहते हैं निवल बुवाई क्षेत्र। ठीक है, निवल बुवाई क्षेत्र। अब इसी से संबंधित एक और कंसेप्ट भी है। मान लो कि कुछ भूमि ऐसी हो जिसमें पर्याप्त पानी मिल मिल रहा हो, पर्याप्त वहां पर खाद खाद की व्यवस्था हो, फर्टिलाइजर हो, उर्वरक हो, सीड्स हो, तो कुछ भूमि तो अवश्य ऐसी होंगी ना जो भूमि में एक बार से ज्यादा खेती हो रही होगी। नेट सोन एरिया में क्या होता है, कम से कम एक बार खेती होनी चाहिए, लेकिन कुछ भूमि ऐसी होगी जिसमें एक बार से ज्यादा खेती हो रही होगी। मान लो, तो मान लो मैंने ये जो पिंक वाला दिखाया है इसमें एक बार से ज्यादा खेती हो रही है, तो अब क्या निकलता है, अब निकलता है ग्रॉस मतलब सकल cropped area, gross cropped area, सकल सकल फसली क्षेत्र की अगर हम बात करें तो इसमें क्या आता है, इज इक्वल टू होता है नेट सोन एरिया, यानी नेट सोन एरिया तो इसमें होगा ही होगा, ये वाला निवल बुवाई क्षेत्र ये तो होगा ही होगा, ठीक है। इसके अलावा इसमें और क्या जुड़ जाएगा, यानी इसके अंतर्गत वैसे क्षेत्र तो आएंगे ही ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया में जिसमें कम से कम एक बार कृषि कार्य हो रहा है, कम से कम एक बार, वो तो आएंगे ही, प्लस इसमें ये पिंक वाले क्षेत्र भी आएंगे जिसमें एक बार से ज्यादा बार कृषि कार्य हुआ है, मान लो प्लस फाइव हेक्टेयर या जो भी थ्री हेक्टेयर जो भी, तो टेन तो आएगा ही, क्योंकि टेन मतलब हुआ कि कम से कम इस दस हेक्टेयर क्षेत्र में एक बार तो हुआ, और प्लस कुछ कुछ इलाका ऐसा है जिसमें एक बार से ज्यादा भी हुआ, उसको भी इसमें जोड़ देंगे। तो सोचिए, तो ये जो चीज है ना, ये पिंक वाला, ये दो बार जुड़ गया, जुड़ा कि नहीं, एक बार जो पिंक वाला है ये दो बार जुड़ गया, क्योंकि जब हम नेट सोन एरिया निकाल रहे हैं तो उसमें तो उसको काउंट कर ही रहे हैं इस क्षेत्र को, क्योंकि यहां पर एक बार तो होता ही है, और प्लस यहां पर दोबारा होता है तो एक बार और जुड़ गया, और जब एक बार और जुड़ गया तो उसको कहा गया gross cropped area, gross cropped area. समझ में आया? समझ में आया? इसके बाद, इसके बाद क्या है, हम लोग एक देख लेते हैं क्रॉप इंटेंसिटी किसको कहते हैं। क्रॉप इंटेंसिटी मतलब जिसको कहते हैं फसल सघनता। सघनता किसको कहते हैं? इसमें ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया मतलब सकल फसली क्षेत्र बटा बटा नेट सोन एरिया, सकल बुआई क्षेत्र। तो सकल फसली क्षेत्र बटा सकल बुआई क्षेत्र बटा निवल, सॉरी सकल नहीं निवल होगा बटा में, क्योंकि नेट है, निवल या शुद्ध बुआई क्षेत्र, शुद्ध बुआई क्षेत्र। यानी वैसी भूमि जिसमें एक बार से ज्यादा बार कृषि कार्य हुआ बटा वैसी भूमि जिसमें कम से कम एक बार कृषि कार्य हुआ है। ठीक है, इसको आप कहते हैं क्रॉप इंटेंसिटी। यानी एक भूमि पर एक बार से ज्यादा बार कितनी बार खेती हो रही है, ये सामान्य तौर पर इससे निकलता है। ठीक, अब हम लोग जो फैक्चुअल इंफॉर्मेशन जो यहां था इस पर हम लोग अब आते हैं। इतना समझने के बाद तो देखेंगे बिहार में कृषि एवं पशुपालन की अगर बात करेंगे तो जो क्रॉप इंटेंसिटी है वो 144% है। सकल सस्य क्षेत्र जो ग्रॉस क्रॉप एरिया है वो 72.97 लाख हेक्टेयर है। कृषि हेतु राज्य सरकार के द्वारा कृषि कार्य को बेहतर बनाने के लिए, समावेशी बनाने के लिए, इंक्लूसिव बनाने के लिए राज्य सरकार के द्वारा बिहान ऐप लॉन्च किया गया है। सिंचाई के विकास पर कितना व्यय है? इक्कीस सौ चौदह दशमलव आठ सात करोड़ रुपए। खाद्यान्न उत्पादन की अगर बात करें तो 17.95 लाख टन वर्ष 2020-21 में। ठीक, ये ध्यान देंगे। एक शब्द और आपको मिलेगा, क्या है कि भाई एक होता है प्रोडक्शन, प्रोडक्शन होता है एक, और एक होता है प्रोडक्टिविटी। प्रोडक्टिविटी एक होता है उत्पादन और एक होता है उत्पादकता। उत्पादन और उत्पादकता, क्या अंतर है दोनों में, उत्पादन और उत्पादकता में? देखिए अगर हम पर यूनिट एरिया में देख लें कि भाई प्रोडक्शन कितना हुआ है, एक यूनिट एरिया में देखें प्रोडक्शन कितना हुआ है, तो उसको आप कहेंगे कि वो प्रोडक्टिविटी कितनी है उसकी। जैसे मान लो कि ये टेन हेक्टेयर ऑफ लैंड है, ठीक है, एक एग्जांपल ले रहा हूं बस समझने के लिए। मान लो ये टेन हेक्टेयर ऑफ लैंड है, यहां पर गेहूं की जो पैदावार है मान लो वो 200 केजी है, ठीक है, तो इस क्षेत्र का जो प्रोडक्शन है वो 200 केजी हो गया। ठीक है, और प्रोडक्टिविटी कितना है, मैंने क्या बताया, प्रोडक्शन बटा एरिया। प्रोडक्शन कितना है 200 बटा एरिया कितना है 10, मतलब 20 केजी पर हेक्टेयर प्रोडक्शन है। यानी एक हेक्टेयर लैंड पर 20 केजी का आप उत्पादन करते हैं। ठीक, तो मान लो ये लैंड ए था, इसको उदाहरण ले लो लैंड ए के रूप में। एक लैंड बी है, उसका भी उदाहरण देख लेते हैं। एक लैंड बी है, मान लो ये, मान लो ये छोटा लैंड है, ठीक, मान लेते हैं 2 हेक्टेयर का लैंड है और यहां पर जो गेहूं का उत्पादन हो रहा है मान लेते हैं वो 50 केजी हो रहा है। तो प्रोडक्शन कितना हो गया इस लैंड का, 2 हेक्टेयर के लैंड का प्रोडक्शन हो गया 50 केजी। अब अगर हम प्रोडक्टिविटी की बात करें, प्रोडक्शन तो हो गया प्रोडक्शन तो हो गया 50 केजी। अब हम अगर प्रोडक्टिविटी की बात करें तो कितना हो जाएगा, मैंने क्या बताया था, प्रोडक्शन बटा पर यूनिट एरिया 50 बटा 2 मतलब 25 केजी पर हेक्टेयर, यानी एक हेक्टेयर लैंड में हम 25 केजी का उत्पादन कर रहे हैं। अब अगर हम इससे कंपेयर करें तो आपको ये क्या दिखेगा ए और बी में, ये ये मान लो सेकंड नंबर है ये वाला, ठीक, तो क्या दिखेगा ए और बी में अंतर? ए और बी में अंतर ये दिखेगा कि अगर हम प्रोडक्शन की बात कर रहे हैं तब तो ए का ज्यादा है, इसका 200 है और इसका 50 है प्रोडक्शन। लेकिन अगर हम प्रोडक्टिविटी की बात कर रहे हैं, प्रोडक्टिविटी की बात कर रहे हैं तो ये 20 केजी है और ये 25 केजी है, ये 25 केजी। तो प्रोडक्टिविटी में बी ज्यादा है ए से। तो इसका मतलब क्या समझ में आया, कोई जरूरी नहीं कि जहां का प्रोडक्शन ज्यादा हो वहां का प्रोडक्टिविटी भी ज्यादा होगा, वहां पर पर यूनिट एरिया में ज्यादा उत्पादन हो रहा होगा, हो रहा बड़ा एरिया है जिसके कारण वो क्या है, जिसके कारण वहां ज्यादा प्रोडक्शन दिख रहा है, लेकिन एक यूनिट अगर पर यूनिट एरिया में बात करें तो प्रोडक्टिविटी ज्यादा हो, ऐसा कोई सिस्टम नहीं है, ठीक है, ऐसा कोई जरूरी नहीं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट में चलते हैं हम लोग। भूमि उपयोग प्रतिरूप में अकृषि भूमि, वैसा भूमि जिस पर कल्टीवेशन नहीं किया जाता है, इसको इसमें परती भूमि को हटा दिया जाएगा, जिसमें पास्चर लैंड ये सब आते हैं। तो ये कितना है 2.9 परसेंट। शुद्ध बुआई क्षेत्र मतलब नेट सोन एरिया 54.2 परसेंट। कृषि के लिए अनुपलब्ध भूमि जो कृषि कार्य के लिए उपलब्ध ही नहीं है, not available for the cultivation, वो क्या है 23.1 परसेंट। फैलो लैंड 12.7 परसेंट और कृषि उसर भूमि 0.5 परसेंट।
लघु और सीमांत जोते कितनी है? अगर हम जोत प्रतिरूप की बात करें, लैंड प्रतिरूप की अगर हम बात करें तो लघु एवं सीमांत जोत कितने हैं, मतलब स्मॉल एवं मार्जिनल फार्मिंग्स कितने हैं, तो ये 97 परसेंट है। स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स किसको कहते हैं आप? वैसे मार्जिनल फार्मर वो हो गया जिसके पास एक से लेकर मतलब within one, less than one hectare of land है, मार्जिनल हो गया जिसको सीमांत कहते हैं, लेस देन वन, और लघु हो गया एक से दो hectare land. Less than one मतलब मार्जिनल और एक से दो हेक्टेयर मतलब लघु। कुल कृषि से क्षेत्र जो है वो 64.6 लाख हेक्टेयर है, औसत क्षेत्रफल 0.39 हेक्टेयर है। ये वही वाला है, इसको देख लेंगे। गेहूं की अगर बात करें तो राज्य में उत्पादकता उनतीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर है। उत्पादकता में अग्रणी जिले उत्पादकता में बेगूसराय, सारण और रोहतास है, और उत्पादन अलग होगा, रोहतास, मुजफ्फरपुर और भोजपुर। जो सकल बुआई क्षेत्र है, जो ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया है, सकल बुआई क्षेत्र, वो 27.45 भाग पर खेती होती है और सर्वाधिक अनुकूल क्षेत्र बागमती नदी की तराई में होता है और यह बिहार की दूसरी प्रमुख फसल है। बागमती नदी उत्तर बिहार में बहती है। रेशेदार फसल क्या है? अगर फसल प्रतिरूप में देखा जाए उसका कंट्रीब्यूशन 0.8 परसेंट, अनाज का कंट्रीब्यूशन सबसे ज्यादा 87.6 परसेंट, उसके बाद दलहन का 6.6 परसेंट, फिर ईख का 3.3 परसेंट, फिर तिलहन का और फिर रेशेदार फसलों का। सर्वाधिक फसल सघनता, ये सवाल पूछा जा सकता है, क्रॉप इंटेंसिटी बिहार में सबसे ज्यादा कहाँ है? तो शिवहर जिले में है। फसल सघनता न्यूनतम कहाँ है? गया में है। सर्वाधिक जो नेट सोन एरिया है, निवल बुआई क्षेत्र है, उसमें बक्सर और भोजपुर का नाम है। बिहार में दुग्ध उत्पादन में गाय और भैंस 62.6 परसेंट और 35.2 परसेंट का कंट्रीब्यूशन करते हैं। अगर हम चावल की बात करें तो चावल में उत्पादन में अग्रणी जिला रोहतास है, औरंगाबाद है और पश्चिमी चंपारण है। उत्पादकता में पश्चिमी चंपारण सबसे ऊपर है, फिर रोहतास और फिर औरंगाबाद है। यही क्रम है, लेकिन ये वाला जो है आगे चला जाता है। राज्य की औसत उत्पादकता बात करें तो प्रति हेक्टेयर ऑफ लैंड में चौबीस किलोग्राम चावल होता है। धान की फसल के नाम क्या क्या है? अगहनी, गर्मा तथा भदई। और न्यूनतम उत्पादकता, उत्पादकता की बात हो रही है, वो मधुबनी में है और और सबसे ज्यादा पश्चिमी चंपारण में है।
मक्का की बात करें तो औसत उत्पादकता प्रति हेक्टेयर ऑफ लैंड में बावन सौ उनतीस किलोग्राम है। उत्पादन में अग्रणी जिला कटिहार, पूर्णिया और बेगूसराय है। उत्पादकता में अररिया, पूर्णिया और कटिहार है। क्षेत्रफल देखा जाए तो सकल बुआई क्षेत्र का 8.85% है। अनुकूल परिस्थिति में आर्द्र जलवायु और बलकू बलुई दोमट मिट्टी चाहिए। रबी एवं खरीफ में इसकी कृषि होती है। मक्का उत्पादन में देश में पांचवां स्थान बिहार का है। जूट उत्पादकता में भी आपको पता है पश्चिम बंगाल के बाद बिहार ही है। 2620 किलोग्राम हर हेक्टेयर में जूट का उत्पादन होता है। अनुकूल परिस्थिति, जलोढ़ मृदा और अधिक वर्षा है तो यह बिहार के जो किशनगंज पूर्णिया वाला इलाका है वहां पर ज्यादा इसकी खेती होती है और दूसरी प्रमुख नगदी फसल है। सब्जी उत्पादक शीर्ष जिले में आलू है जिसमें फर्स्ट रैंक पटना, फिर नालंदा, समस्तीपुर, प्याज नालंदा, पश्चिमी चंपारण, पटना, गोभी वैशाली, कटिहार, नालंदा, टमाटर वैशाली, पटना, नालंदा और बैगन भी नालंदा और पटना। आम में दरभंगा, पूर्वी चंपारण, मुजफ्फरपुर, अमरूद में नालंदा, मुजफ्फरपुर, रोहतास, लीची में मुजफ्फरपुर, केला में मधुबनी, वैशाली और मुजफ्फरपुर। बिहार में पशुधन की अगर बात करें तो कुल पोल्ट्री पक्षी कितने हैं? 165.3 लाख टन, 150, 165.3 लाख टन। गाय बैल 150, 154 लाख टन की बात हो रही है। घोड़ा घोड़ी 0.3 लाख, अन्य 0.1 लाख, भेड़ 2.1 लाख, सुअर 3.4 लाख, बकरा बकरी 128.2 लाख और भैंस भैंसा 77.2 लाख। बागवानी मतलब हॉर्टिकल्चर से संबंधित अगर कोई पहल की बात करें तो इंटीग्रेटेड बागवानी विकास मिशन 23 जिलों में है, इंटीग्रेटेड हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट मिशन। और मुख्यमंत्री chief minister horticulture development plan 15 जिले में है। सब्जी के लिए सबसे जो उत्कृष्ट केंद्र है वो है चंडी, चंडी, ठीक ठीक, तो ये हो गया। अब हम लोग थोड़ा सा इस पर देख लेते हैं, थोड़ा सा अब हम लोग MCQs थोड़ा सा इससे रिलेटेड देख लेते हैं, ठीक है।
चलिए पहला सवाल देखते हैं। पहला सवाल क्या है जी? नवीनतम आंकड़ों के अनुसार बिहार में कृषि क्षेत्र में फसल सघनता कितना प्रतिशत है? करेक्ट आंसर है 144 प्रतिशत, बी। ये ऑलरेडी बता चुका हूं। इसके बाद इसके बाद क्या है? चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं हम लोग। नेक्स्ट सवाल क्या है? बिहार में कृषि क्षेत्र में सकल शस्य क्षेत्र कितने लाख हेक्टेयर है? सकल शस्य क्षेत्र कितने लाख हेक्टेयर है भाई? तो 70 जो ग्रॉस क्रॉप एरिया जिसको कहते हैं हम लोग, सकल शस्य क्षेत्र, वो 72.97 लाख हेक्टेयर है। उसके बाद अगला सवाल, बिहार सरकार ने कृषि हेतु कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो बिहान ऐप लॉन्च किया है, बिहान, बी होगा। बिहार राज्य सरकार ने कृषि क्षेत्र में सिंचाई विकास पर कितना व्यय किया? बी इक्कीस सौ चौदह पॉइंट एट सेवन करोड़ रुपीस। यहां पर ए लिखा है, इसको बी कर लेंगे। वर्ष 2020-21 के आंकड़ों के अनुसार बिहार राज्य में खाद्यान्न उत्पादन कितना रहा है? ये ध्यान देंगे, 17.95 लाख हेक्टेयर। सवाल में थोड़ी सी गड़बड़ी है, खाद्यान्न उत्पादन पूछ रहा है। इस सवाल को का जो सुधार करके रूप आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। बिहार राज्य में शुद्ध बुआई क्षेत्र कितना है? शुद्ध बुआई क्षेत्र कितना है? नेट सोन एरिया 54.2% है। बिहार राज्य में कृषि के लिए अनुपलब्ध भूमि कितनी है? अनुपलब्ध 23.1 परसेंट। ठीक। बिहार राज्य में परती भूमि कितनी है? परती मतलब फैलो लैंड जिसको कहते हैं, 12.7 परसेंट। ये सब सब ऑलरेडी हो चुका है। बिहार राज्य में अकृषि भूमि कितनी है? अकृषि जिसमें कृषि कार्य नहीं किया जा सकता, 2.9 परसेंट। इसमें परती भूमि को हटा करके है ये। बिहार में तिलहन की पैदावार कितने प्रतिशत है? तीसरा करेक्ट आंसर 1.7 प्रतिशत। आगे चलते हैं। बिहार में ईख की पैदावार कितने प्रतिशत है? तो 3.3 परसेंट, बी।
बिहार राज्य में रेशेदार फसलों की पैदावार कितना प्रतिशत है? 0.8 प्रतिशत। दलहन की फसल की बिहार राज्य में कितने प्रतिशत पैदावार हुई है? करेक्ट आंसर क्या है इसका? 6.6 प्रतिशत। क्या? 6.6 प्रतिशत। बिहार में सर्वाधिक फसल सघनता वाला जिला कौन सा है? तो ये शिवहर है, शिवहर। और सबसे कम वाला गया, सबसे कम वाला भी आ गया तो गया। बिहार में सर्वाधिक निवल बुवाई क्षेत्र वाला जिला कौन सा है? तो कौन सा है भाई? बक्सर, बक्सर। बिहार राज्य में गेहूं की उत्पादकता कितनी है? गेहूं की उत्पादकता उनतीस सौ पचासी किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। बिहार राज्य में गेहूं की उत्पादकता में सबसे अग्रणी जिला कौन सा है? सबसे अग्रणी जिला बेगूसराय। बिहार राज्य में गेहूं के उत्पादन में सबसे अग्रणी जिला कौन सा है? रोहतास। बिहार राज्य में सकल बुआई क्षेत्र के कितने प्र, कितने भाग पर खेती हुई है? कितने भाग पर? 27.45 परसेंट। चलिए, तो ये जो है आपका हो गया, ठीक। देखिए भाई, प्राइस हाइक होने वाला है, 15% तक प्राइस हाइक हो जाएगा। जो कोर्स आपको सोलह सौ रुपया में मिल रहा था वो कोर्स जो है सो आपको अट्ठारह सौ चालीस रुपये में मिलेगा, और जो कोर्स बारह हजार आठ सौ में था वो चौदह हजार सात सौ बीस, मतलब लगभग पंद्रह हजार हो जाएगा। तो प्राइस हाइक 15% का होने वाला है, और इससे बचने के लिए आप BS10LIVE कोड का इस्तेमाल कर लीजिए, BS10LIVE कोड का, ठीक। इसके अलावा बैचेज जो हैं वो लगातार स्टार्ट हैं, अलग-अलग बैचेज चल रही हैं, तो उस बैच में भी आप अपने आप को इनरोल कर सकते हैं। जिसमें मैं आपको बिहार स्पेशल और इकोनॉमिक्स पढ़ा रहा हूँ, तो उस पर आ सकते हैं। स्पेशल क्लास में सुबह में करंट अफेयर्स होता है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। बिहार पुलिस वाले में एडमिशन अगर लेना है तो उसमें भी ले सकते हैं, बहुत ही सस्ते कीमत पर आपको चीजें मिल जाएगी। यूज करेंगे BS10LIVE कोड, ठीक। ये जीएस पेपर 2 के लिए भी बैचेज है जो 18 मई से स्टार्ट हुआ है। तो this is all about our Unacademy. Thank you, thank you very much.